Hello student, welcome to Om education centre. आज हम पढ़ेंगे 10th क्लास की मैथ की एक्सरसाइज नंबर 3.6 का पार्ट 4। इसके पार्ट 1 और 2, 3 इसके हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में playlist मिल जाएगी, वहां जाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो स्टूडेंट आगे चलते हैं और करते हैं इसके आगे के क्वेश्चन। चलिए स्टूडेंट देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का। क्वेश्चन नंबर जो इसका फर्स्ट है, तो इसमें यानी कि क्वेश्चन नंबर जो 2 है उसका मेन पॉइंट क्या है, ये कहा है कि निम्न निम्न जो समस्या दी गई है उनको रैखिक समीकरण में बदलकर और इनको हल करना है। ठीक है, तो सबसे पहले इन्हें रैखिक समीकरण में बदलेंगे और इनको सॉल्व करेंगे। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे। क्वेश्चन क्या है, ऋतु धारा के अनुकूल 2 घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है और धारा के प्रतिकूल 2 घंटे में 4 किलोमीटर तैर सकती है। इस, उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात कीजिए। अब इस क्वेश्चन को समझने से पहले एक चीज़ को हम समझेंगे। जब हम धारा की दिशा में ही तैर रहे हैं तो क्या होगा, हम तेजी से तैरते हैं। वो क्यों? क्योंकि हमारी चाल और धारा की चाल जुड़ जाती है। लेकिन अगर हम धारा की विपरीत दिशा में तैरते हैं तो क्या होता है, धारा की हमारी चाल में से धारा की चाल घट जाती है। ठीक है, तो स्टूडेंट ये चीज़ आप हमेशा याद रखें। धारा वाले जब भी क्वेश्चन आए तो आप ये चीज़ हमेशा ध्यान रखें कि धारा की दिशा में जाने पर धारा की चाल और हमारी चाल जुड़ जाती है और धारा की विपरीत दिशा में जाने पर हमारी चाल में से धारा की चाल घट जाती है। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ इसी तरह से यानी इसी कॉन्सेप्ट पे ये वाला क्वेश्चन है, तो इसको सॉल्व करते हैं। देखिए सबसे पहले ये लेते हैं दूरी कितनी, यानी कि उसने कितनी दूरी तय की है। तो यहाँ देखो धारा ऋतु धारा के अनुकूल 2 घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है। तो यहाँ पे ऋतु माना शांत जल में, शांत जल में ऋतु की चाल, तो शांत जल में ऋतु की जो तैरने की चाल है उसको हम ले लेंगे x, और धारा की चाल, ठीक है, धारा की चाल यहाँ लिखेंगे धारा की चाल, तो धारा की चाल बराबर हम ले लेंगे y। ठीक है, अब यहाँ से देखेंगे, यहाँ पे केस फर्स्ट देखेंगे, इसमें केस फर्स्ट, जब ऋतु धारा के अनुकूल, ठीक है, यानी कि धारा के अनुकूल तैरी तो वो 2 घंटे में 20 किलोमीटर तैरती है। ठीक है ना, तो यहाँ पे देखेंगे ये शांत जल में ऋतु की चाल है x और धारा की चाल है y, तो यहाँ दोनों की चाल को जोड़ने पर, ठीक है, वो कितना तैरती है 20 किलोमीटर, यानी चाल बराबर क्या हो जाएगा दूरी बट्टे समय, यानी कि 20 बटे 2, तो ये हमारा हो जाएगा x plus y equal ten. इसे हम ले लेंगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट। ठीक है, इसी तरह से केस सेकंड, केस सेकंड यहाँ आप लिखना चाहें तो लिखना धारा के अनुकूल, ठीक है, धारा के अनुकूल, और ये सेकंड कंडीशन कौन सी है, धारा के प्रतिकूल, ठीक है, धारा के प्रतिकूल, तो यहाँ लिखेंगे धारा के प्रतिकूल।
तो धारा के प्रतिकूल क्या होगा, यानी कि जो हमारे द्वारा चली गई चाल है उसमें से धारा की चाल को घटा देंगे, तो यहाँ हो जाएगा x माइनस वाई, और तब क्या होता है, कुल दूरी कितनी है चार किलोमीटर, और वो कितनी कितने घंटे में तय करती है, दो घंटे में, तो इनकी चाल हो जाएगी, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय, तो ये हो जाएगा चार बटे दो, यानी कि x minus y equal to, ये हो जाएगा इक्वेशन हमारा सेकंड, ठीक है। अब देखेंगे समीकरण एक और दो को जोड़ने पर, क्योंकि y जो है विपरीत जो चिन्हों के हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक और दो को जोड़ने पर, समीकरण एक व दो को जोड़ने पर, ठीक है। तो देखिए समीकरण एक और दो को, समीकरण एक क्या हमारा x plus y equal ten और x minus y equal to, ठीक है, समीकरण एक ये दो ये, तो यहाँ पे जब जोड़ेंगे तो y प्लस का माइनस का y कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएंगे टू एक्स और ये इक्वल में हो जाएंगे ट्वेल्व, तो x इक्वल क्या हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन टू, यानी कि x की वैल्यू आ जाएगी हमारी सिक्स, ठीक है। अब x का मान समीकरण एक में रखने पर, तो x का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, समीकरण एक में रखने पर, तो x का मान जब यहां रखेंगे तो ये हो जाएंगे six plus y equal ten, ठीक है, तो y इक्वल कितना आ जाएगा टेन माइनस सिक्स, तो y इक्वल आ जाएगा फोर, ठीक है। तो यहां हम लिख देंगे शांत जल में ऋतु की चाल, शांत जल में ऋतु की चाल यानी कि x इक्वल कितनी है छः किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और धारा की चाल कितनी है, यहां लिख देंगे धारा की चाल, ठीक है, धारा की चाल यानी कि y इक्वल कितना है फोर किलोमीटर पर आवर, क्योंकि चाल का मात्रा क्या होता है किलोमीटर पर आवर, ठीक है स्टूडेंट। तो ये रहा आपका क्वेश्चन, और आप आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा, और अगर अच्छा लगा हो तो क्वेश्चन को एक लाइक जरूर करें, और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बिना किसी रुकावट के मिलते रहें, ठीक है स्टूडेंट। अब चलते इसके अगले वाले क्वेश्चन पर, यानी क्वेश्चन नंबर इसका सेकंड। चलिए स्टूडेंट अब देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड। दो महिला पांच पुरुष कसीदे के किसी काम को एक साथ साथ यानी साथ साथ चार दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि तीन महिलाएं एवं छह पुरुष इसको तीन दिन में पूरा कर सकते हैं। तो ज्ञात कीजिए कि इस कार्य को करने में एक अकेली महिला को कितना समय लगेगा या कितना समय लेगी, और पुनः इसी कार्य को करने में एक पुरुष कितना समय लेगा, ठीक है। तो हमें यानी कि एक महिला एक पुरुष का कार्य हमें बताना है कि वो इस पूरे कार्य को कितने दिन में कर सकता है। तो देखिए यहाँ पर माना एक महिला को पूरा कार्य करने में लगा समय, ठीक है, लगा समय इक्वल एक्स, उसको पूरा समय कितना लगता है एक्स, यानी पूरा कार्य करने में उसको लगा समय कितना है एक्स। तो एक दिन में उसके द्वारा किया गया कार्य कितना होगा, तो यहाँ देखेंगे, तब एक दिन में महिला द्वारा किया गया गया कार्य, ठीक है, यानी कि एक दिन में महिला द्वारा किया गया कार्य कितना हो जाएगा इक्वल वन अपॉन एक्स, ठीक है, एक दिन में ये हो जाएगा, ठीक है। तो माना एक महिला को पूरा कार्य करने में कितना समय लगेगा एक्स, और एक दिन में एक महिला द्वारा यानी कि एक महिला द्वारा किया गया कार्य कितना होगा वन अपॉन एक्स। इसी तरह से हम निकालेंगे पुरुष के लिए, तो माना एक पुरुष द्वारा किया गया, एक पुरुष द्वारा पूरा कार्य करने में, ठीक है, पूरा कार्य करने में लगा समय इक्वल वाई, ठीक है। तो एक दिन में यानी कि पुरुष के द्वारा एक दिन में किया गया कार्य, एक दिन में एक पुरुष द्वारा किया गया कार्य, ठीक है, किया गया कार्य, तो एक पुरुष के द्वारा किया गया कार्य कितना हो जाएगा वन अपॉन वाई। अब यहाँ पर देखेंगे दो महिलाएँ पाँच पुरुष, ठीक है, तो ये तो एक दिन का एक महिला द्वारा किया गया कार्य है, यहाँ एक दिन में एक पुरुष द्वारा किया गया कार्य है। तो यहाँ से देखेंगे according to the question case first, ठीक है, केस फर्स्ट में कह रहा है कि दो महिलाएँ पाँच पुरुष, तो यहाँ पर देखो अब एक महिला द्वारा इतना कार्य किया जाता है तो दो महिलाओं के द्वारा कितना कार्य किया जाएगा, टू का मल्टीप्लाई हो जाएगा इसमें, यानी कि टू अपॉन एक्स प्लस एक, यानी कि दो महिला और कितने पुरुष हैं पाँच पुरुष, तो एक पुरुष द्वारा कार्य कितना किया जाता है वन अपॉन बाई, तो पाँच पुरुष के द्वारा पाँच का इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फाइव बाई, ठीक है, यानी कि दो पुरुषों के द्वारा किया गया कार्य एक दिन का ये है और एक दिन का ये कार्य, यानी कि महिला द्वारा किया गया कार्य ये है, पुरुष द्वारा किया गया कार्य ये है। तो वो कितने दिन में करते हैं, जब दोनों मिलकर कर रहे हैं तो चार दिन में करते हैं, लेकिन हमें क्या निकालना है, एक दिन का कार्य निकालना है, तो ये हो जाएगा वन अपॉन फोर, ठीक है। तो ये तो यहाँ से देखेंगे इसको हम मान लेंगे इक्वेशन फर्स्ट। अब केस सेकंड देखिए, केस सेकंड में ये कह रहा है, केस सेकंड में क्या कह रहा है कि जबकि तीन महिलाएँ छह पुरुष इसी कार्य को तीन दिन में पूरा करते हैं, तो तीन महिलाएँ यानी कि एक महिला का कितना था वन अपॉन एक्स, तो तीन महिलाओं का कितना हो जाएगा थ्री अपॉन एक्स प्लस छः पुरुष, तो छः पुरुष का कितना हो जाएगा सिक्स अपॉन वाई इक्वल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा one upon three, one upon three. Equation number हम सेकंड ले लेंगे। अब यहाँ देखेंगे कि इसमें x को या y को इक्वल कर लो, तो x को इक्वल कर लो, तो यहाँ पर देखिए कैसे इक्वल करेंगे कि x का यानी कि तीन का जो गुणा है, तीन का गुणा समीकरण एक में और दो का गुणा समीकरण दो में करके समीकरण एक में समीकरण दो को घटाने पर, तो यहाँ लिख दें समीकरण एक में तीन से तथा समीकरण दो में दो से गुणा करके समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर, ठीक है। तो पहले गुणा कर लें फिर घटा देंगे यहाँ से। तो देखिए यहाँ पे पहले गुणा करेंगे यानी कि तीन का गुणा इसमें करेंगे समीकरण एक में, तो ये हो जाएगा तीन दूनी छः यानी कि six upon x plus three five जा फिफ्टीन यानी कि तीन पंजे पंद्रह वाई इक्वल यहाँ तीन आ जाएगा थ्री अपॉन फोर, ठीक है। अब टू का यानी कि इस टू का मल्टीप्लाई पूरे समीकरण में करेंगे तो ये हो जाएंगे six upon x plus six two जा ट्वेल्व यानी कि ट्वेल्व वाई इक्वल यहाँ टू का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो टू अपॉन थ्री, ठीक है। जब घटाएंगे, घटाते हैं तो समीकरण जो ए जो दो है उसके सारे जो साइन जो है चेंज हो जाएंगे, ये हो जाएगा प्लस का तो माइनस का, ये भी माइनस का और ये भी माइनस का, ठीक है। यहाँ से ये सिक्स अपॉन एक्स प्लस के हैं, ये सिक्स अपॉन एक्स माइनस के कैंसिल हो जाएंगे और यहाँ से देखो दोनों का एलसीएम वाई है तो वाई एलसीएम ले लेंगे और ये कितना हो जाएगा फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व, तो फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व ये हो गया और यहाँ पे ये बचा three upon four minus two upon three, ठीक है। अब यहाँ से देखेंगे फिफ्टीन में से थ्री जाएंगे, फिफ्टीन में से ट्वेल्व जाएंगे तो ये बचेगा थ्री अपॉन वाई इक्वल यहाँ पे दोनों का एलसीएम आ जाएगा ट्वेल्व, ठीक है। तो ये हो जाएगा तीन का मल्टीप्लाई यहाँ पे तीन तरह का नौ माइनस चार दूनी आठ, ये हो जाएगा, ठीक है। यहाँ बचेंगे थ्री अपॉन वाई इक्वल नौ में से आठ जाएगा एक बचेगा अपॉन में ट्वेल्व, ठीक है। तो y इक्वल क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ से तो y इक्वल आ जाएगा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, ठीक है। तो y हमारा क्या था, यानी कि y को हमने क्या माना था कि यहाँ पे कि एक पुरुष द्वारा किया गया, कि एक पुरुष द्वारा पूरा कार्य करने में लगा समय, यानी कि पुरुष जब किसी यानी कि इस वाले कार्य को करेगा तो उसको कितने समय, कितना समय लगेगा, छत्तीस दिन, ठीक है। अब यहाँ से देखेंगे y का मान समीकरण दो में रख दो, यहाँ पर समीकरण दो में रखने पर, ठीक है। तो यहाँ से कर देंगे y का मान समीकरण दो में रखने पर, ठीक है, वाई का मान समीकरण दो में रखने पर, तो समीकरण दो हमारा ये है three upon x, three upon x plus six upon y, तो सिक्स अपॉन वाई की वैल्यू कितनी आई है थर्टी सिक्स, तो यहाँ रखेंगे हम थर्टी सिक्स और इक्वल में है one upon three, equal one upon three, यहाँ से कट जाएगा सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, ठीक है, ये वन अपॉन सिक्स बचा, ये वन टाइम से वन अपॉन सिक्स उधर जाएंगे, किसको जाएंगे माइनस के, तो ये हो जाएगा three upon x equal one upon three minus one upon six, दोनों का एलसीएम लेंगे यहाँ पे, दोनों का एलसीएम आ जाएगा सिक्स, थ्री का ये टू में टू टाइम्स तो टू का पूरा मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो टू माइनस वन ये हो जाएगा थ्री अपॉन एक्स इक्वल, यहाँ बचेगा थ्री अपॉन एक्स इक्वल यहाँ वन अपॉन सिक्स, तो एक्स इक्वल आ जाएगा सिक्स थ्री जा एटीन, ठीक है ना जी। तो हम यहाँ लिखते हैं, लिख सकते हैं कि पुरुष यानी कि पुरुष को कितना समय लगेगा, पुरुषों को कितना समय लगेगा, एक पुरुष को, सॉरी एक पुरुष की बात हो रही है, तो पुरुष को कितना समय लगेगा, यहाँ पर हमने लिखा है देखो पुरुष, एक पुरुष द्वारा किया गया कार्य कितना समय, कितना समय लगेगा वाई, तो वाई की वैल्यू कितनी आई थर्टी सिक्स, तो यहाँ लिख देंगे हम थर्टी सिक्स दिन, ठीक है। महिला यानी कि एक महिला, महिला को कितना समय लगेगा एक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी है अठारह, तो यहाँ लिखेंगे अठारह दिन, ठीक है। ये आगे समझ में, क्योंकि हम महिला को हमने क्या माना था एक्स समय, समय माना था, तो यहाँ पे आ जाएगा महिला का, ठीक है। तो, तो स्टूडेंट ये रहा आपका क्वेश्चन, और हाँ स्टूडेंट क्वेश्चन अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें। चलिए चलते हैं इसके अगले वाले क्वेश्चन का। Question number third, question number two का थर्ड वाला, यानी कि ये वाला क्वेश्चन इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद हम अगली एक्सरसाइज शुरू करेंगे। तो देखिए सबसे पहले क्वेश्चन क्या है, रूही 300 किलोमीटर दूरी, दूरी पर स्थित अपने घर जाने के लिए कुछ दूरी रेलगाड़ी द्वारा तथा कुछ दूरी बस द्वारा तय करती है। यदि वह 60 किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा तथा शेष बस द्वारा, बस द्वारा यात्रा करती है तो उसे 4 घंटे लगते हैं, और यदि वह 100 किलोमीटर रेलगाड़ी से तथा शेष बस से यात्रा करती है तो उसे 10 मिनट अधिक लगते हैं। रेलगाड़ी एवं बस की क्रमशः चाल ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो हमें दोनों की चाल जो है स्पीड निकालनी है क्या है, तो देखिए यहाँ पे कुल दूरी कितनी है 300 किलोमीटर, तो यहाँ लिख दें कुल दूरी, यहाँ हल लिखेंगे, हल सॉल्यूशन इसका, ठीक है। तो कुल दूरी, ठीक है ना, तो कुल दूरी कितनी है, कुल दूरी है हमारी 300 किलोमीटर, 300 किलोमीटर, ठीक है। माना रेलगाड़ी की चाल, माना रेलगाड़ी की चाल इक्वल कितनी है एक्स मान लेंगे, ठीक है। माना रेलगाड़ी की चाल बराबर है एक्स, ठीक है। और बस की चाल, बस की चाल, बस की चाल मान लेंगे हम y, ठीक है। चाल को हम किसे दिखाते हैं, किलोमीटर पर आवर से, ये y किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। ये अब देखो यहाँ पे कि अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन अगर देखा जाए, सबसे पहले यानी केस फर्स्ट या प्रथम शर्तानुसार लिख लें, प्रथम शर्तानुसार, ठीक है। तो प्रथम शर्तानुसार वो कह रहा है कि यहाँ देखें कि अगर वो यानी कि यदि वह 60 किलोमीटर बस रेलगाड़ी द्वारा तथा शेष बस द्वारा, तो देखो रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी, ठीक है, तो रेल द्वारा यहाँ लिख लेंगे रेलगाड़ी द्वारा तय दूरी कितनी है, 60 किलोमीटर, ठीक है, 60 किलोमीटर। अब यहाँ से उसको जो है समय कितना लगेगा, तो रेलगाड़ी यानी कि रेलगाड़ी में लगा समय उसे, ठीक है, या रेलगाड़ी को लगा समय, यहाँ लिखेंगे रेलगाड़ी को लगा समय, तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। तो दूरी कितनी है, 60 किलोमीटर है, और रेलगाड़ी की चाल कितनी है, यहाँ हमने लिखा है एक्स, ठीक है, ये एक्स, ठीक है। तो लगा समय इतने घंटे, यहाँ लिखेंगे इतने घंटे यहाँ पर, ठीक है। अब इसके बाद देखेंगे यानी कि ये अब वो शेष जो शेष दूरी है वो किससे तय करती है, बस के द्वारा। तो यहाँ लिखेंगे बस द्वारा तय की गई दूरी, ठीक है, बस द्वारा तय की गई दूरी। तो देखिए टोटल दूरी थी कितनी, 300 किलोमीटर, 60 किलोमीटर वो है रेलगाड़ी से गई है, तो शेष दूरी कितनी बचेगी हमारी, 240। तो यहाँ लिख लेंगे 240 किलोमीटर, ठीक है। अब बस द्वारा लगा समय, ठीक है, यहाँ लिखेंगे बस द्वारा लगा समय, बस द्वारा लगा समय, तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल, यानी कि 240 बटे बस द्वारा, यानी बस की हमने चाल क्या मानी थी ना, वाई, ये वाई, ठीक है। तो बस द्वारा इतना समय लग रहा है। तो यहाँ पे देखेंगे अब यानी कि जब वो 60 किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा और शेष बस द्वारा तय करती है तो उसे टोटल समय कितना लगता है, 4 घंटे। यानी कि जो ये समय है रेलगाड़ी में लगा समय और बस द्वारा लगा समय दोनों को मिलाकर कितना घंटे लगते हैं उसे, 4 घंटे, ठीक है स्टूडेंट। ये तो यहाँ हम लिख देंगे, देखो यहाँ पर यानी कि 60 upon x plus two forty upon y equal four, इसको हम ले लेंगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है। ये अब यहाँ से देखेंगे, देखो ये प्रथम शर्तानुसार था, अब लिखेंगे द्वितीय शर्तानुसार, ठीक है, द्वितीय शर्तानुसार। तो द्वितीय शर्तानुसार देखिए ये क्या है, द्वितीय शर्तानुसार वो कह रहा है कि यदि वह 100 किलोमीटर रेलगाड़ी से, यानी कि 100 किलोमीटर रेलगाड़ी से, ठीक है, तो अब यहाँ पर रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी, रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी, ठीक है, तो रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी कितनी है, 100 किलोमीटर, ये लिख देंगे हम 100 किलोमीटर, ठीक है। तब रेलगाड़ी को लगा समय, रेलगाड़ी को लगा समय, ठीक है, समय बराबर कितना हो जाएगा, दूरी बटे चाल, तो ये हो जाएगा 100 बटे कितना था रेलगाड़ी का, एक्स, ठीक है, एक्स, ये हो गया। अब इसके बाद यहाँ पर बस को, यानी कि बस द्वारा तय की गई दूरी, तो यहाँ लिखेंगे बस द्वारा तय की गई दूरी, ठीक है, बस द्वारा तय की गई दूरी कितनी है, देखिए 100 किलोमीटर, यानी टोटल दूरी कितनी थी 300, 100 किलोमीटर उसने रेलगाड़ी से तय कर ली है, तो शेष किससे तय करेगी वो, बस के द्वारा, तो शेष दूरी यानी कि बस के द्वारा कितनी बची है अब, 200 किलोमीटर, ठीक है। अब यहां से देखेंगे तो देखो अब यहां पे बस द्वारा तय की गई दूरी इतनी है, तो बस में उसको लगा समय, बस द्वारा लगा समय कितना होगा, बस द्वारा लगा समय, तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल, ये दूरी है 200 और चाल कितनी हो जाएगी इसकी, वाई, ठीक है। ये तो यहाँ पर ट्रेन को यानी कि रेलगाड़ी को इतना समय लग रहा है और बस को समय लग रहा है ये, और दोनों को मिलाकर उससे कितने 10 मिनट अधिक लगते हैं, यानी कि पहले 4 घंटे लगते थे, अब 4 घंटा 10 मिनट लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हम इसको समीकरण बनाएंगे, देखो दोनों का, तो ये हो जाएगा, तो समीकरण क्या बनेगा देखिए, यानी कि ये समय इतना समय ट्रेन के द्वारा, ट्रेन के द्वारा लगा समय और बस का, तो ये हो जाएगा hundred upon X plus two hundred upon Y equal कितना, चार घंटा ये, सॉरी चार घंटे और दस मिनट, तो चार घंटे तो ये हो गए, ठीक है, चार और प्लस दस, यानी दस मिनट को हमें क्या बनाना है, हमें जो घंटा बनाना है, तो क्या करेंगे हम दस बटे साठ, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा, ये दोनों ऐड हो जाएंगे। तो यहाँ से देखेंगे अब, तो इसको पहले सॉल्व कर लें पूरा, तो ये हो जाएगा देखिए hundred upon X plus two hundred upon Y equal, दोनों का एलसीएम लेंगे सिक्सटी, ठीक है, और साठ का यहाँ गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः चौक चौबीस, ये हो जाएगा दो सौ चालीस, ठीक है, प्लस दस, तो इक्वल में यहाँ इसको लिख दें दो सौ चालीस और दो सौ चालीस और प्लस दस कितने हो जाएंगे, दो सौ पचास अपॉन में सिक्सटी, तो ये जीरो से जीरो कैंसिल, तो हमारा ये इक्वेशन बन जाएगा hundred X plus two hundred Y equal twenty five upon six. अगर हम इसको, ये जो समीकरण बना है इसको अगर हम छोटा करना चाहें तो पूरा समीकरण में दोनों ओर पच्चीस से भाग दे दो, ठीक है। तो यहाँ लिखना चाहो तो लिख दो, या नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, पच्चीस से भाग देने पर जब इसमें पच्चीस से भाग देंगे नीचे तो क्या हो जाएगा, ये चार बार डिवाइड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस ये कितना हो जाएगा पच्चीस अट्ठे दो सौ आठ बार आठ वाई इक्वल, ये पच्चीस से कैंसिल हो जाएगा तो वन अपॉन सिक्स बच जाएगा ये, ठीक है। इसको हमने इक्वेशन फर्स्ट लिया है, इसको इक्वेशन सेकंड ले लेंगे।
यहाँ पर, ठीक है। अब देखो इक्वेशन फर्स्ट ये है, इक्वेशन सेकंड ये है, हमें इक्वल करना है, ठीक है। तो हमें इक्वल करना है दोनों को, तो क्या हो जाएगा देखो यहाँ पे कि समीकरण यानी कि एक में एक्स को इक्वल कर लें, तो यहाँ 60 है, हमें इसको भी 60 करना होगा, तो इसमें कितने का मल्टीप्लाई करना है, 15 का मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, 15 से 15 चौके 60 हो जाएंगे, तो पूरे समीकरण में 15 से गुणा करके, तो इसमें देखो लिखेंगे क्या कि समीकरण दो में 15 से गुणा करके समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर, ठीक है। तो यहाँ लिख दो समीकरण दो में 15 से गुणा करके समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर, ठीक है, समीकरण एक में समीकरण दो को घटाने पर। तो यहां देखेंगे, अब देखो यहां पर पहला समीकरण में हमें कोई चेंजिंग नहीं करनी है, तो ये ऐसा ही रहेगा, ये हो जाएगा 60 upon x plus two forty upon y equal है फोर, ठीक है। अब हमें दूसरे समीकरण में क्या करना है, पंद्रह से गुणा, तो ये हो जाएगा पंद्रह चौके साठ एक्स प्लस पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस वाई इक्वल पंद्रह बटे में छः, ठीक है। घटाएंगे तो समीकरण के साइन चेंज हो जाएगा नीचे वाले, ये माइनस का, ये माइनस का और ये भी माइनस का। अब यहाँ ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, प्लस के सिक्सटी अपॉन एक्स और ये माइनस के हो जाएंगे कैंसिल। अब यहाँ से ये दो सौ चालीस वाई में से दो सौ चालीस बटे बाई और ये एक सौ बीस बटे बाई, यहाँ से घटाएंगे इसमें से, तो देखो यहाँ से ये बची आएगा एक सौ बीस बटे वाई प्लस का बचेगा, और यहाँ पे दोनों का ये, ये हो जाएगा four minus fifteen upon six, दोनों का एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा छः, छः चौके चौबीस माइनस पंद्रह, ठीक है, ये एक सौ बीस बटे वाई, ठीक है स्टूडेंट। देखिए यहाँ पर जगह थोड़ी कम है, आप इसको जो है इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं, इसको थोड़ा सा यहाँ से साफ करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। अब यहाँ से देखेंगे तो यहाँ से ये y, ये, ये कितना बचेगा 120 अपॉन y इक्वल, और यहाँ 25 में से 15 घट जाएंगे, ठीक है, सॉरी 24 में से 15 घट जाएंगे तो कितने बचेंगे यहाँ पे, यहाँ बचेंगे 9, ठीक है, 9 बटे छः, कैंसिल हो जाएगा ये तीन से, तीन दूनी छः और तीन तरह नौ, और यहाँ से y की वैल्यू अगर निकालेंगे तो y को ले जाएंगे थ्री अपॉन आ जाएंगे टू, जो मल्टीप्लाई का नंबर है ये डिवाइड, यहाँ पर डिवाइड का नंबर मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो y इक्वल हो जाएगा हमारा one twenty into two upon three, ठीक है, थ्री फोर या ट्वेल्व, ये फोर्टी हो जाएंगे और y इक्वल हो जाएगा चालीस दूनी अस्सी, तो y इक्वल कितना है अस्सी, और y हमने क्या माना था, बस की चाल को माना था, तो y यानी कि बस की चाल, यहाँ लिख लो कि बस की चाल, Y equal to eighty kilometre per hour. ठीक है स्टूडेंट, ये हमारा y आ गया। अब हम निकालेंगे यानी y का मान समीकरण एक में रखने पर। तो समीकरण एक हमारा क्या था, अगर यहाँ आपने लिखा हो तो इसको देख सकते हैं, नहीं तो ये लिखा हुआ समीकरण हमारा एक। तो समीकरण एक है हमारा सिक्सटी अपॉन एक्स प्लस, ठीक है, यहाँ पर लिख दो कि y का मान समीकरण एक में रखने पर, y का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, y का मान समीकरण एक में रखने पर। तो देखिए यहाँ पर तो y यानी कि sixty upon x plus two forty upon y की वैल्यू कितनी आ जाएगी एट्टी और इक्वल है फोर, कैंसिल कर देंगे जीरो से जीरो और आठ तीन चौबीस, ये तीन, ठीक है, ये जो तीन है ये इक्वल के उधर जाएंगे माइनस के हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा sixty upon x equal four minus three, तो x इक्वल हो जाएगा यहाँ पे ये वन बचेगा, तो x इक्वल हो जाएगा सिक्सटी। तो यानी कि ये हमने क्या माना था, ट्रेन की चाल या रेल, रेलगाड़ी की चाल, ठीक है, तो यहाँ लिख लो रेलगाड़ी की चाल x बराबर साठ किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो दोनों यहाँ, या तो यहाँ पे लिखना चाहो तो यहाँ लिख दो x इक्वल है सिक्सटी किलोमीटर पर आवर और y की वैल्यू निकल के आई हमारी y बराबर एट्टी, ठीक है ना, एट्टी किलोमीटर पर आवर, ठीक है स्टूडेंट। तो ये रहा आपका कंप्लीटली क्वेश्चन। और हाँ स्टूडेंट, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे हो तो इस वीडियो के लिए एक लाइक ज़रूर करें, और हाँ अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको बिना किसी रुकावट के मिलते रहें। तो स्टूडेंट मिलते हैं अगली वीडियो में आगे नई एक्सरसाइज के साथ, नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।